हमारा ही प्रॉब्लम।
वो तो रहा था इंडिविजुअल प्रूफ। एक दिन विजय पाल में बोला, उसको भी चुप करा दिया।
ये नॉन बीपी गाड़ी में आदमी जा रहा है तो।
दोस्तों मैं अमित यादव। दोस्तों आपको बता दें, जिस तरह खेत को कीटाणु शरीर को बैक्टीरिया से बचाने के लिए आवश्यक वस्तु, कपड़े और दवा की जरूरत पड़ती है, उसी प्रकार हमारे देश को घुसपैठ और आतंकवादियों से रक्षा करने के लिए आर्मी और सेना की जरूरत होती है। क्योंकि जब आप अपने घर में चैन से सो रहे हैं तो उस समय भी हम जाने या न जाने कोई रक्षक हमारे लिए बर्फ की चट्टानों पर बहती हुई पानी में और सूखे रेगिस्तान में रात और दिन एक ही पोजीशन में खड़े रहकर एक टाइम खाकर हमारी रक्षा करते हैं। दोस्तों ये कोई आसान काम नहीं है। दोस्तों हमें आर्मी और सेना की मेहनत का और उनकी बलिदान का सम्मान करना चाहिए। दोस्तों आप ही एक बात बताइए कि क्या जिस तरह ठंडी, गर्मी और बरसात में बिना खाए भी हमारी सेना हमारी और हमारे देश की रक्षा करते हैं, वैसे ही हमारे सरकार को भी चाहिए कि नहीं कि उनकी आवश्यकताओं को भी बखूबी ध्यान दे। दोस्तों आपको एक चीज़ बता दें, जिस भी देश में किसान और जवानों का सम्मान नहीं दिया जाता, उनकी आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जाता, तो वह देश भी आगे नहीं बढ़ सकता। दोस्तों इस वीडियो में हम किसी राजनीतिक पार्टी की बड़ाई या किसी की बुराई नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिस काम से पूरे देश की भलाई होती है उसे सरकार को करना ही चाहिए। दोस्तों सेना की जरूरत को लेकर एक बार फिर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक ट्वीट किया है। उन्होंने पीएम मोदी के हवाई जहाज के बारे में लिखा है। दोस्तों आपको बता दें कि राहुल गांधी ने सेना का एक वीडियो पोस्ट किया है जो लगभग 2 मिनट 19 सेकेंड का होगा और इस वीडियो को भारतीय सेना के जवानों का बताया गया है। दोस्तों आपको बता दें, राहुल गांधी ने यह ट्वीट 10 अक्टूबर को किया था। इस ट्वीट में उन्होंने लिखा था कि हमारे जवानों को नॉन बुलेट प्रूफ ट्रकों में शहीद होने के लिए भेजा जा रहा है और पीएम के लिए 8400 करोड़ की हवाई जहाज, क्या यह न्याय है? उन्होंने इतना बात अपने ट्वीट में लिखा है। दोस्तों जो सेना का 2 मिनट और 19 सेकंड का वीडियो है उसमें सेना के कुछ जवान ट्रक में बैठे हैं और वे सभी लोग अपनी असुविधा पर बातें कर रहे हैं। उसमें से एक जवान कह रहा है कि कई बार तो बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी सेफ नहीं होती और हमें बिना बुलेट प्रूफ वाले गाड़ी में भेजा जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें, राहुल गांधी के इस वीडियो को कांग्रेसी नेता दिग्विजय सिंह ने भी रिट्वीट किया और उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, मोदी जी के लिए जवान, सेना और राष्ट्रीय सुरक्षा केवल मीडिया को दिखाने के लिए है। और उन्होंने आगे लिखा कि यदि पुलवामा में सीआरपीएफ के डीजीपी साहब का निवेदन मोदी जी ने सुना होता तो हमारे जवान शहीद नहीं होते। दोस्तों आपको बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब राहुल गांधी ने हवाई जहाज पर मोदी जी को घेरा है। इससे पहले भी 8 अक्टूबर को अपने ट्वीट में राहुल गांधी ने पीएम के 8400 करोड़ की हवाई जहाज पर सवाल उठाया था और उन्होंने कहा था, मोदी जी जितने में आपका यह हवाई जहाज है उतने में सियाचिन और लद्दाख में तैनात जवानों के लिए लगभग 30 लाख गर्म कपड़े, 60 लाख जैकेट और दस्ताने, 67,20,000 जूते और 16,80,000 ऑक्सीजन सिलेंडर खरीदे जा सकते हैं। उन्होंने अपने इस ट्वीट में आगे लिखा, लेकिन हमारे पीएम को सिर्फ अपनी इमेज की चिंता है, सैनिकों की नहीं। दोस्तों आपका इस वीडियो के बारे में क्या मत है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें।